हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का excel की नई क्लास में। जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को MS excel बिल्कुल शुरू से सिखा रहा हूँ और ये पार्ट बारह है। इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है फार्मूला टैब कंप्लीट करने वाले हैं। फार्मूला टैब में मैंने दो पार्ट आप सभी को दे दिए हैं और ये तीसरा पार्ट है और ये लास्ट पार्ट होगा फार्मूला टैब के ऊपर। इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है फार्मूला एडिटिंग और कैलकुलेशन दोनों के बारे में बात कर लेंगे और आज की वीडियो में हम लोग जो है फार्मूला टैब पूरा कंप्लीट सीख लेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग जो है फार्मूला टैब के फार्मूला एडिटिंग के बारे में सीखेंगे। इसमें जितने भी बटन दिए गए हैं इनमें जो है सभी बटन्स की जानकारी मैं आपको अच्छे तरीके से बताऊंगा। साथ में मैं आपको कैलकुलेशन में ये जो सारे बटन दिए गए हैं इनको भी आप कैसे इस्तेमाल करोगे उसके बारे में भी हम लोग सीखेंगे। अगर आप जो है डिफाइन नेम, फंक्शन लाइब्रेरी, इसके बाद पेज लेआउट, इंसर्ट, होम, इन सभी का वीडियो देखना चाहते हैं, अगर आपने इन सभी का वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी का लिंक मिल जाएगा। पूरी प्लेलिस्ट को आप आराम से देख लीजिए, पूरा excel पूरा जो है बिल्कुल शुरू से आप सीख जाओगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फार्मूला एडिटिंग के बारे में। तो फार्मूला एडिटिंग में जितने भी बटन दिए गए हैं उससे जो है जितने भी आपने excel में फार्मूला लगाया है उसको आप ट्रेस कर सकते हो, उसको आकलन कर सकते हो। ऑडिटिंग का मतलब होता है आकलन करना। तो इन सभी बटन को समझाने के लिए मैं यहाँ पर जो है सबसे पहले जो है इक्वल बटन दबाता हूँ। इक्वल बटन दबाने के बाद मैंने ये जो है डेटा सेलेक्ट किया, इसके बाद मैंने मल्टीप्लाई का सिंबल दबाया और इसके बाद मैंने जो है ये डेटा सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद मल्टीप्लाई, इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद इंटर बटन दबाया। ये आपको पता है कि मैंने यहाँ पर जो है मल्टीप्लाई किया है, किस किस डेटा को सेलेक्ट करके किया है ये आपको पता है। फिर से मैं यहाँ पर आता हूँ, इक्वल बटन दबाता हूँ, मैंने ये वाला डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने प्लस बटन दबाया, फिर मैंने जो है ये वाला डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने प्लस बटन दबाया, फिर मैंने ऊपर वाला डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने जो है इंटर बटन दबा दिया। तो यहाँ पर ये प्लस होकर के भी आ गया, ठीक है। फिर मैं नीचे की साइड में आता हूँ, फिर से जो है मैं इक्वल बटन दबाता हूँ, मैंने जो है ये डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने प्लस बटन दबाया, फिर मैंने जो है ये डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने जो है माइनस बटन दबाया, फिर मैंने जो है ये डेटा सेलेक्ट किया, फिर मैंने जो है इंटर बटन दबाया, ठीक है। इतना कुछ करने के बाद सबसे पहले बात करते हैं ट्रेस प्रेसिडेंट बटन के बारे में। तो देखिए ये वैल्यू किन किन डेटा को मल्टीप्लाई करने के बाद आया है उसका पता लगाने के लिए आप जो है ट्रेस प्रेसिडेंट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो ये बता देगा कि किन किन वैल्यू को सेलेक्ट करने के बाद जो है ये डेटा आया है। देखिए हमने जो है आठ आठ हज़ार और सात हज़ार का गुणा किया है तब जा कर के ये आया है।
इसी तरीके से अगर आप इसका पता लगाना चाहते हो कि ये वैल्यू जो है किन किन डेटा को मल्टीप्लाई या गुणा भाग या जो भी करने के बाद आया है, किन किन वैल्यू को हमने इसके अंदर ऐड किया है, तो आप जो है ट्रेस प्रेसिडेंट पे क्लिक करोगे तो ये बता देगा। देखिए बारह हज़ार, आठ हज़ार, पाँच हज़ार को मिला करके ये वैल्यू आई है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप इसका पता करना चाहते हो तो वो भी आप पता कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं इन इन वैल्यू को जो है अब यहाँ पर जोड़ करके फिर आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पर इक्वल बटन टाइप किया, इसको मैंने सेलेक्ट किया, इसके बाद मैं प्लस करता हूँ, इसके बाद जो है मैं इस वैल्यू को सेलेक्ट करता हूँ, इसके बाद फिर से प्लस, फिर इस वैल्यू को, इसके बाद इंटर। तो देखिए इस सेल में डेटा आ गया है। अब ये डेटा किन वैल्यू को सेलेक्ट करने के बाद आया है, अगर ये पता करना चाहते हैं एरो की मदद से, एरो खुद बताए, तो आप ट्रेस प्रेसिडेंट पे क्लिक करिए। तो देखिए ये बता दिया है कि ये ये जो वैल्यू आई है इसके अंदर ये भी ऐड है, ये भी ऐड है, ये भी ऐड है। समझ में आ गया अब आपको। इतना कुछ मैंने आप सभी को समझाने के लिए बताया है। इसी का उल्टा ये है ट्रेस डिपेंडेंट। सबसे पहले जो है इन एरो को क्लियर करते हैं। इन एरो को हटाने के लिए आपको रिमूव एरो पर क्लिक करना होगा, तो ये सारी एरो हट जाएंगी। देखिए ट्रेस डिपेंडेंट का मतलब ये है कि ये वाला, ये जो सेल से हमने ये सारा वैल्यू लाया है, ये किस किस के अंदर ऐड है, यानी ये तो हमने प्लस किया है, ये मल्टीप्लाई किया है और इसमें प्लस और घटाना दोनों किया है और इसमें सिर्फ प्लस किया है। तो हम ये पता करना चाहते हैं कि ये वाली वैल्यू किन किन के अंदर है, इसके अंदर है, इसके अंदर है, इसके अंदर, किस किस के अंदर है। तो ट्रेस डिपेंडेंट का इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये बता दिया कि देखिए बारह हज़ार जो है वो इसके अंदर भी शामिल है और इसके अंदर भी शामिल है, ठीक है। इसी तरीके से अगर जो है आप इस वैल्यू का पता लगाना चाहते हैं कि ये वाली वैल्यू किस किस के अंदर शामिल है, तो आप ट्रेस डिपेंडेंट पे क्लिक कर दीजिए, तो इस तरीके से बता देगा। देखिए ये वाली वैल्यू इसके अंदर भी शामिल है और ये वाली वैल्यू इसके अंदर भी शामिल है। तो ये एक दूसरे के अपोजिट है, यानी ये जो है हम जो डेटा लेकर आते हैं, जो रिजल्ट लेकर आते हैं, उसको बताता है ट्रेस प्रेसिडेंट कि ये डेटा रिजल्ट जो है किस किस जो है वैल्यू को लेने के बाद आया है। और ये क्या ट्रेस डिपेंडेंट करता है कि जो हम डेटा लिए थे वो किस किस वैल्यू में ऐड हुआ है। इतना समझ में आया आपको। इसको रिमूव करते हैं। अब जो है ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी ट्रेस डिपेंडेंट और ट्रेस प्रेसिडेंट के बारे में, ठीक है। रिमूव एरो बटन का इस्तेमाल करके आप जो है सारी एरो को हटा सकते हैं। ये चीज़ें क्लियर हो गई। चलिए अब बात करते हैं शो फार्मूला के बारे में। इस बटन पर क्लिक करने के बाद जो है जो भी आपने फार्मूला लगाया होगा वो सब के सब शो हो जाएगा, यानी दिखने लगेगा। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये थोड़ा सा विंडो बड़ी हो जाएगी और इस साइड में आने के बाद देखिए यहाँ पर जो है हमने इक्वल बटन प्रेस किया था और सेल को सेलेक्ट करके मल्टीप्लाई किया था, इसमें जो है प्लस किया था और इसमें जो है फिर प्लस और माइनस किया था और इसमें जो है सिर्फ प्लस किया था। ये चीज़ें जो है फार्मूले में आपको पूरा इस तरीके से शो हो जाएगा, दिख जाएगा। अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो बस इसी पर क्लिक करिए, वो चीज़ें हट जाएंगी, पहले जैसी हो जाएंगी, ठीक है। अगर आप कोई सम का फार्मूला भी लगा दोगे तो भी शो फार्मूले पर क्लिक करने के बाद दिखेगा। बस आपको इतना समझना है कि जितना भी excel में फार्मूला दिया है, अगर वो आपके excel की सीट में लगा है और आपने शो फार्मूला पर क्लिक कर दीजिए तो वो सब कुछ दिखाई देगा, यानी जो जो फार्मूला आपने लगाया है वो सारे के सारे फार्मूले आपको शो हो जाएंगे। अब बात करते हैं एरर चेकिंग के बारे में। अगर आपने कोई फार्मूला इसके अंदर लगाया है, उसके अंदर कोई एरर आ गया है तो यहाँ से आप इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। कोई भी एरर आ गया है उस फार्मूले में तो यहाँ से आप उसको चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं एवेल्युएट फार्मूला के बारे में। तो इसको समझने के लिए मैं यहाँ पर आपको जो है एक छोटा सा फार्मूला लगाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ एस यू एम सम मैंने लगाया। फ़िलहाल मैं यहाँ पर जो है इक्वल बटन पहले दबा लूँ तभी फार्मूला काम करेगा। कभी कभार मैं भी जो है थोड़ा कन्फ्यूजन में हो जाता हूँ, ठीक है। तो देखिए ये हमने जो है टाइप कर दिया है, इसके बाद इसको हमने रेंज दे दिया है और मैंने जैसे ही ब्रैकेट बंद करके इंटर दबाया तो तुरंत हमको जो है रिजल्ट मिल गया। यहाँ पर देखिए रिजल्ट मिल गया। लेकिन ये कैलकुलेट कैसे हुआ है इसको पता करने के लिए आप जो है एवेल्युएट फार्मूले पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर ये फार्मूला आ गया है सम वाला, जितने भी हमने रेंज दी थी वो यहाँ पर आ गई है और इसको हम एवेल्युएट करेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पर जो है आप इस तरीके से इसको देख सकते हो। इसको और भी अच्छे से समझने के लिए मैं यहाँ पर आता हूँ, फिर जो है मैं इक्वल बटन दबाता हूँ और मैं आपको बारी बारी से इनको ऐड करके दिखाता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर जो है प्लस बटन क्लिक करता हूँ, बारी बारी से जो है हम लोग इसको ऐड करेंगे, फिर इसके बाद माइनस करेंगे इसको, फिर जो है प्लस करेंगे इसको, फिर जो है माइनस करेंगे या फिर जो है मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे इसको, इतना हमने कर दिया। देखिए प्लस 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 माइनस, ये माइनस दो बार हो गया है, प्लस माइनस, इसको एक बार हटा देते हैं। देखिए प्लस प्लस दो बार हुआ है, माइनस प्लस, फिर इसके बाद मल्टीप्लाई। इसको मैं जो है इंटर बटन दबा देता हूँ तो देखिए रिजल्ट आ गया, ठीक है। लेकिन अगर आप जो है इसको एवेल्युएट फार्मूले पर क्लिक करके देखोगे तो फार्मूला कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। और आप जो है जब एवेल्युएट पे क्लिक करोगे तो एक ही इसके अंदर ऐड, मतलब एक ही बार पहले कैलकुलेट होगा। देखिए ये जो नीचे जो है अंडरलाइन का बटन दिखाई दे रहा है ना, पहले उसमें जो है काम करेगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए अभी ये यहाँ पर हो गया ना, ये पाँच हज़ार आ गया है। अब क्या करेगा, पाँच हज़ार जो है इसके अंदर ऐड होगा, ये जो नीचे की साइड में आया है, ठीक है। फिर मैंने क्लिक किया तो देखिए इसके अंदर ये ऐड हो गया है, पाँच हज़ार प्लस छः हज़ार, ये दोनों मिल करके अब इसके अंदर, ये दोनों मिल करके अब इसके अंदर ऐड होंगे, ठीक है। फिर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए इसके अंदर ऐड हो गया, ग्यारह हज़ार हो गया ना। अब इसको काम करेगा, इस पर क्लिक करिए, मतलब एक मैनुअल तरीके से आप देख सकते हो कि ये चीज़ें कैसे काम कर रही है, इसीलिए ये चीज़ यहाँ पर दी गई है, ठीक है। अब बस एवेल्युएट पे क्लिक करिए, इस तरीके से किस तरीके से ये रिजल्ट आएगा, ये नीचे वाला वो पूरा यहाँ पर प्रोसेस को आप अच्छे तरीके से देख सकते हो। बस इस पर क्लिक करिए, ये देखिए हमारा सब काम हो रहा है और यहाँ पर देखिए रिजल्ट जो यहाँ पर आया है वो रिजल्ट यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। मैं इस पर रीस्टार्ट पर क्लिक कर दूँगा, फिर से जो है ये हो जाएगा। तो यहाँ पर क्लोज कर देते हैं क्योंकि हमने सारी चीज़ें समझ ली है। तो यहाँ से आपको इवेल्युएट फार्मूला भी समझ में आ गया होगा। यहाँ पर मैंने जो भी चीज़ें बताई है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो नीचे आप कमेंट करिए ज़रूर। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, बहुत ही मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो सब्सक्राइब कर लो, सपोर्ट करो भाई को। अब बात करते हैं वॉच विंडो के बारे में। तो वॉच विंडो को बस इतना आप समझ लीजिए कि वॉच मीन्स देखना, विंडो मीन्स एक छोटी सी पॉपअप विंडो आ जाएगी जिसके अंदर से आप डेटा देख करके किसी दूसरी शीट में टाइप कर सकते हो। जैसे कि नीचे की साइड में आप देखोगे मैंने टोटल आठ सीट यहाँ पर ली है। अगर जो है मैं सीट फोर का डेटा, सीट फोर का डेटा ये वाला जो है सीट एट पे सेम लिखना चाहूँ तो मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर कोई चीज़ लिखूँगा जो इसके अंदर हेडिंग है, सीट फोर के अंदर जो भी हेडिंग है पहले मैं इन सभी नाम को यहाँ से देखूँगा, फिर आकर के यहाँ पर लिखूँगा, फिर यहाँ पर आकर के देखूँगा, फिर यहाँ पर लिखूँगा। तो इसी की सहूलियत बनाने के लिए मान मतलब कि ये कि ये डेटा हमको विंडो में अलग से दिखाई दे तो उस कंडीशन में हम लोग वॉच विंडो का इस्तेमाल करेंगे। तो वॉच विंडो को इस्तेमाल करने के लिए आपको जो है इस पर क्लिक करना होगा। इस तरीके से एक विंडो आएगी। ये विंडो थोड़ी सी छोटी भी हो सकती है कुछ इस तरीके से, तो इसको आप यहाँ से जो है ये जो नोट दिए गए हैं इसको क्लिक करके बड़ा भी कर सकते हो। अभी ये देखिए विंडो पूरी तरीके से खाली है। इसमें जो है अपने डेटा को ऐड करने के लिए आपको जो है ऐड वॉच पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से रेंज देने के लिए बोलेगा। आप जो है रेंज इस तरीके से दे दीजिए, बस जितना आप रेंज देना चाहते हो। रेंज देने के बाद बस क्लिक कर दीजिए, वो रेंज जो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, बस ऐड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड पर क्लिक करोगे तो देखोगे ये जो वॉच विंडो खुली है इसके अंदर पूरा डेटा आपका ये सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। बुक नंबर भी यहाँ पर दिखा रहा है, सीट नंबर भी यहाँ पर दिखा रहा है। सीट फोर पर फोर का डाटा हमने जो है वॉच विंडो में ऐड कर दिया है। यहाँ पर सेल नंबर भी दिखा रहा है, वैल्यू भी दिखा रहा है। देखिए serial number, name, Hindi, English, math, science, S S T. इसके बाद राम का डेटा दिखा रहा है, राम का, इसके बाद श्याम का, ये सब चीज़ें दिखा रहा है, ठीक है। अब इसको आपको इस्तेमाल कैसे करना है, अब ये देखिए किसी भी सीट पर आप चले जाइए उस पर ये विंडो रहेगी। देखिए मैं सीट एट पर आ चुका हूँ और ये बिल्कुल खाली है। अब मैं यहाँ पर जो है देख देख करके जो भी चीज़ें लिखना चाहता हूँ वो सारी चीज़ें लिख देता लिख सकता हूँ। एस एन मैं लिख देता हूँ, सीरियल नंबर, टैब बटन से दबाऊँगा। इसके बाद मैं नीचे की साइड में आकर के या फिर ऊपर की साइड में ही नेम टाइप कर देता हूँ। इसके बाद जो है हिंदी, इसके बाद जो है इंग्लिश, इस तरीके से मतलब एक ये समझ लीजिए कि आपको जो है कोई ऐसा डेटा आपके पास है जिसको आपको बार-बार देख करके टाइपिंग करनी पड़ रही है दूसरी सीट में जा कर के, तीसरी सीट में जा कर के, तो बस उसका आप एक वॉच विंडो बना लीजिए इस तरीके से पूरे डेटा का। अब जो है आप देख देख के इस यहाँ पर आसानी से टाइप कर सकते हैं।
इसको जो है हटाने के लिए आप जो है यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, इस पर ये हट जाएगा। अब जो है फिर से हम लोग सीट फोर पर आते हैं और देखोगे वॉच विंडो में अगर आप क्लिक करोगे तो वो आपका डेटा इस तरीके से दिखाई देगा। अगर आप जो है वॉच विंडो में से सभी जो अपने डेटा को यहाँ पर दिखा रहा है उन सभी को जो है डिलीट करना चाहते हो, अगर आप जो है इसे एक एक करके डिलीट करना चाहते हो तो बस इस पर क्लिक करिए और डिलीट बटन भी दबा दीजिए, डिलीट हो जाएगा। और ऊपर की साइड में भी आपको डिलीट वॉच का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर भी क्लिक करोगे तो डिलीट हो जाएगा। अगर आप जो है एक ही साथ सभी को डिलीट करना चाहते हो तो इस तरीके से नीचे की साइड में आइए जहाँ पर ये वाइट वाइट है। आने के बाद जो है बस माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए पूरा ऊपर की साइड में। सेलेक्ट हो जाने के बाद जो है वॉच डिलीट पर क्लिक करिए, सब का सब वॉच एक ही बार में डिलीट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने वॉच विंडो का भी इस्तेमाल करना मैंने आप सभी को बता दिया है। अब बात करते हैं कैलकुलेशन ऑप्शन के बारे में। तो देखिए नॉर्मली अगर मैं आप सभी को इस डेटा का यहाँ पर जो है सम करने के लिए बोलूँ तो आप क्या करोगे, इसको जो है सम करोगे एस यू एम और इसके बाद जो है इस डेटा को इस तरीके से सेलेक्ट करोगे और जो है इंटर बटन दबा करके इसको सम कर दोगे। हमने जो है सम सिर्फ राम का निकाला है, यानी राम ने जितने भी अंक पाए हैं हमने यहाँ पर निकाल दिया है। अगर हमें जो है सभी का निकालना है तो हम क्या करते हैं, इसको पकड़ के इस तरीके से खींच देते हैं और सभी का आ जाता है, जो सभी ने अंक पाए हैं बिल्कुल राइट आता है। ठीक है, ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर कैलकुलेशन ऑप्शन में ऑटोमेटिक सेलेक्टेड है। अगर आप जो है यहीं पर जो है मैनुअल कर देते हो तो ये चीज़ें ऐसे नहीं होंगी। जैसे मैं इसको कंट्रोल जेड से फिर से जो है पहले जैसा कर देता हूँ। अब हम लोग यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर मैनुअल पर क्लिक कर देते हैं। ऑटोमेटिक तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब ऑटोमेटिक सेलेक्टेड रहेगा तो जो भी डेटा हम निकालेंगे उसके अकॉर्डिंग सभी डेटा का यहाँ पर जो है डेटा निकल करके आ जाएगा। कैल प्लस किए रहेंगे तो प्लस करके आएगा, माइनस करेंगे तो माइनस, जोड़ करके घटाना करके जो भी फार्मूला लगाएंगे वो सब में अप्लाई हो जाएगा। अगर आप मैनुअल पर क्लिक कर दोगे और यहाँ पर आने के बाद जो है अगर आप यहाँ पर सम का फार्मूला लगाते हो, फिर से हम लोग लगाते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है हम ये रेंज दे देते हैं, इतना ब्रैकेट बंद करते हैं, इंटर। तो देखिए पहले का तो आ गया है, लेकिन मैं जैसे ही यहाँ पर आकर के इस तरीके से करता हूँ तो देखोगे सभी में जो है 420, 420, 420 करके आया है, क्योंकि हमने यहाँ पर जो है मैनुअल का ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया है, इसी वजह से जो ये सारी चीज़ें आई है। अगर आप जो है इसको सही करना चाहते हो, यानी ये जो 420 आया है ये तो ऊपर वाले का सम है, नीचे वाले का सम निकालना चाहते हो तो अलग आएगा, इसका अलग आएगा, यानी इसको आप सही करना चाहते हो तो बस इस पर क्लिक करिए, सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर कैलकुलेट नाउ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो देखोगे सभी का जो है सही हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल जेड से फिर से वैसे ही कर देता हूँ। क्यों मैंने ऐसा किया, ताकि मैं आपको कैलकुलेट नाउ और कैलकुलेट शीट के बारे में समझा पाऊँ। इन दोनों को अगर आपने समझ लिया तो समझ लीजिए कैलकुलेशन वाला ऑप्शन आपने पूरा समझ लिया है। देखिए जब हम यहाँ पर मैनुअल सेलेक्ट करेंगे और हमारा डेटा कुछ इस तरीके से गड़बड़ आ जाता है, ठीक है, इस तरीके से।
उस समय जो है हम यहाँ पर कैलकुलेट नाव पर क्लिक करके इसको सही कर सकते हैं और कैलकुलेट शीट पर भी क्लिक करके इसको सही कर सकते हैं। मैं कैलकुलेट शीट वाला भी आपको दिखा दूँ, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ देखिए सही हो गया है। दोनों का काम यही है, लेकिन इन दोनों में फ़र्क थोड़ा सा है। थोड़ा सा फ़र्क क्या है मैं आपको बता देता हूँ। कंट्रोल जेड मैंने किया, दोबारा से इसको जो है सही करते हैं पहले जैसा, यानी 420 सभी में ला देते हैं। अब देखिए इन दोनों में अंतर क्या है ये आपको समझना है। कैलकुलेट नाव पे अगर आप लेके जाओगे तो ये बोल रहा है कैलकुलेट होगा इंटायर वर्कबुक पे, यानी पूरी की पूरी वर्कबुक में ये जो है जितना भी डेटा इस तरीके से मैनुअल आपने किया होगा वो सब के सब कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। एक वर्कबुक में जो है ढेर सारी सीट हो सकती हैं, जैसे कि ये मैंने एक ही वर्कबुक खोला है जिसके अंदर मैंने आठ सीट ले ली है। इसके अलावा और भी बहुत सारी मैं इसके अंदर सीट ले सकता हूँ, लेकिन कैलकुलेट सीट का मतलब ये है कि जिस सीट पर हम काम कर रहे हैं सिर्फ यही डेटा जो है वो सही हो। यानी सीट फोर पे मैं काम कर रहा हूँ तो सिर्फ सीट फोर का ही डेटा अगर मुझे जो है ये वैल्यू सही करनी है तो मैं कैलकुलेट सीट पर क्लिक करूँगा, यानी सिर्फ इसी सीट का वैल्यू जो है सही हो। और कैलकुलेट नाउ पर अगर क्लिक करूँगा तो इस तरीके से जितना भी मैंने डेटा बनाया होगा, यानी मैनुअल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके जितना भी मैंने डेटा हर एक शीट पर बनाया होगा सभी पे एक साथ ही जो है कैलकुलेट हो जाएगा। इसको समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पर देखिए ये तो अलग है ही है 420 420। देखिए कैलकुलेट नाउ को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक तो डेटा बनाया ही है, साथ में मैं आपको सीट एट पर भी लेकर के यहाँ पर भी जो है सम फार्मूला लगा करके दोनों चीज़ें सेम चेंज करके जब आपको दिखाऊंगा तब आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा और आप इसको इस्तेमाल भी करना सीख जाओगे। मैंने यहाँ पर सम किया, इन दोनों का मैंने सम निकाल दिया यहाँ पर, ठीक है। सम निकालने के बाद एक सौ छप्पन आया है। ये मैनुअल पे सेलेक्टेड है, इतना आपको ध्यान देना है, सभी में एक सौ छप्पन ही आएगा क्योंकि हमने जो है यहाँ पर मैनुअल कर रखा है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहीं पर इसी डेटा पे आने के बाद मैं जो है कैलकुलेट नाउ पर क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए ये चीज़ सही हो गई है। इसी तरीके से मैं सीट फोर पे जाता हूँ तो देखिए ये भी चीज़ सही हो गई है। यहाँ पर भी देखिए हमने यहाँ पर कुछ भी सही नहीं किया है, जबकि ये सही हो गया ऑटोमेटिक, और सीट एट पर हमने सही किया, यानी कि हमने कैलकुलेट नाउ कर दिया है। एक वर्कबुक पे जितनी भी सीट होंगी सभी पे ये काम करेगा कैलकुलेट नाउ, और सिर्फ एक ही सीट पे अगर आप करना चाहते हो तो कैलकुलेट शीट करिएगा। इतने अच्छे तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि अब आप इसे भूल ही नहीं पाओगे। तो दोस्तों फार्मूला एडिटिंग और कैलकुलेशन दोनों के बारे में मैंने आपको कंप्लीट समझा दिया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।